हलो मित्रों जैमातादी मित्रों आप सभी को बता दें कि आने वाला 48 घंटा आप लोगों के जीवर में जो बड़ी घटना होने वाली है सुनकर आप सभी के रोंग्टे खड़े हो जाएंगे जी हां दोस्तों आप सभी को बता दे कि आप कट घरे में खड़ा होना पड़ेगा समय रहते हो जाएं सद्धान अन्य था अगले 48 घंटों में आप सभी का जीवन राजा से रंक की और जा सकता है दोस्तों इसके पीछे बहुत ही बड़ा सड्यंत रहें जिनके बारे में हम इस वीडियो में बताने वाले हैं चाहें आप हमें कितना भी रोकने की गुशिस कर लो लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको वह सच्चाई बताने वाले हैं जिन से आप अभी तक अंजान हैं किस प्रकार से लोग आपको खुस होना नहीं देख सकते किस प्रकार से आप हमेशा दूसरों के गलतियों की सजा भोगते हो और एक सब्द में कहें तो आपकी माथे पर हमेशा दूसरों का इलजाम थुपने का प्रियास किया जाता है जी हाँ दोस्तों, इसलिए हम आपसे विसे निवेदन करेंगे कि सच्चाई बताने में हमारा सहयोग चरूर किजिएगा और जीवन की कीमती समय को निकाल कर इस विडियो को अंततक ध्यान से एक बार जरूर देखे जी हाँ दोस्तों, यह कोई साधारन बात नहीं है, यह बहुत बड़ी बात है जो मैं आपसे दावे के साथ कह रहा हूँ और यह बात मैं ऐसे ही दावे में नहीं कह रहा गहरे सोध और अध्यन के बात, यह मैंने यह बाते सारी पता लगाई है और विडियो के रूप में आपके सामने पेस कर रहा हूँ तो इसके लिए इस बिसे पर बात करेंगे साथ ही माभदरकाली के सच्चे भक्त पूरी भक्ती भाव के साथ माता को याद करते हुए कमेंट बॉक्स में जै मादुर के अवस्य लिखें मा मेरे संकटों को दूर करो माभदरकाली मेरे रक्षा करो जरूर लिखेगा और वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दीजेगा मा भदरकाली आपके उपर हमेशा किर्फ़ा बनाए रखेंगी और इसी के साथ मा दुरगा जिनके भी साथ होती हैं उनका कोई भी बाल पाका नहीं कर सकता तो दोस्तों इसलिए जरूर कमेंट कर दीजेगा तो आगे बढ़ते हैं और इस वृडियो में हम बात करते हैं आपके जीवर में धहन क्यों नहीं आ रहा क्या वज़ा है इस बात की क्या वज़ा है कि आपके धहन संफति को किसी ने बांध दिया है या आपको किसी की पूरी नेजर लग गई है या फिर आपके किसमत ही खराब चल रही है हम धीरे धीरे हर फोइंट पर विस्तार से बात करने वाले हैं हर बात को बहुत कहराई से समझाने वाले हैं इसलिए विडियो में अन्त तक जुड़े रही है दोस्तों एक खास बात हम आपसे भी कहना चाहेंगे हम जो भी जानकारी आप सभी के लिए लाते हैं बहुत चानवीन करने के बाद बहुत पता लगाने के बाद लाते हैं और इस अध्यन में इस सोध में बहुत मेहनत करना पड़ता है और इन सभी के लिए हम आपचे कुछ भी नहीं चाहते हैं ये सारे free of course आपको मिल रहा है फरन्तु आपचे हम इतना सा निवेधन करते हैं कि आप चैनल को सस्क्राइब जरूर कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ हमारे family का हिस्सा बन जाएं बस इतना ही हम आपचे चाहते हैं इसलिए आप अगर पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो आप चैनल को सस्क्राइब कर लें बहुत सारे लोग देखते हैं पर वो चैनल को सस्क्राइब नहीं करते हैं तो आप से अनुरूद है आप चैनल को सस्क्राइब कर लेंगे दोस्तों हम काफी समय से देख रहे हैं कि आपकी रासी के जितने भी जातक हैं इस्तरी जातक पुरूफ जातक हैं वो अपने जीवन में बहुत जादा प्रेसान हैं दुखी हैं बार बार इन लोगों को पृसानियों का सामना करना पड़ रहा हैं कई कश्ट जेलने पड़ रहे हैं और बहुत से ऐसे जातक हैं जो हमसे लगातार प्रसनली सवाल करते हैं कि हमें मेहनत करने के बाद भी शफलता प्राप्त क्यों नहीं हो रही हमारे पास धन संपत्ती क्यों नहीं आ रहा या अगर कहीं से धन आता भी है तो रुकता क्यों नहीं है हमारे काम धन्दे सब ठब क्यों पड़ रहे हैं नए काम धन्दे जो शुरू होते हैं उन्में भी अच्छे संकेत क्यों नहीं मिलते हैं नौकरी में बहुत परिशानिया, बहुत समसाएं क्यों आती हैं? और कम उम्र के जातक को भी नौकरी नहीं लग पा रही हैं. बेरुजगारी बहुत परिशान कर रहा हैं. पारिवारिक महौल भी अच्छा नहीं चल रहा. परिवार में बहुत अधिक नकरात मकता. लडाई ज परिशानि हो रखी हैं इन सभी परकार के सवालों के जबाब इस रासी के जातक हमेशा ढूंडते हैं और हमें हमेशा प्रस्ण करते हैं. और आप इसी तरीके के सवालों से बहुत परिसान है मुझे पता है इन सवालों के सही सटीक जबाब अब तक आपको प्राप्त भी नहीं हो पाए है तो हम आपचे कहेंगे कि वीडियो को पूरा देखना है आपको आज हर समस्या का समधान प्राप्त होने जा रहा है आपका जीवन आपके अनुकूल हो जाएगा सुन्दर हो जाएगा सबसे पहले हम आपको बता दे कि आपकी जो ग्रह इस्तिती है वो काफी अच्छी चल रही है काफी कुसल मंगल है यानि ग्रहों के इस्तितियों की वाज़ा से आपको कोई प्रिसानी नहीं आ रही है जी हाँ दोस्तों आपको आस्चर्ज होगा और यह आवस्चे ही आपके लिए चोकाने वाली बात होगी लेकिन तब भी हम आपके कह रहे हैं कि ग्रहों की और से आपको कोई प्रिसानी नहीं है फिर आपके मन में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा कि फिर आखिर कौन सी वज़ा है जब गरह नहीं है तो कौन आपको प्रिसान कर रहा है क्यूं आपके जीवर में इतनी संकट आ रही है तो दोस्तों हम आपको बता दें कि हमारे जीवर में जो संकट आते हैं वह न केवल गरह दोस्ते होता है बलकि इसके और भी कई सारे कारण होते हैं कुछ हमारे द्वारा की गई गलतियों की वज़ा से हमारे उपर संकट आते हैं तो कुछ हमारे इस्वर तै करते हैं जो हमारे पिछले जन्मों के प्रारंभ पर आधारित होता है और हम गलतियां स्वेंग करते हैं तो हमारे जन्म में आने वाले सुख सुबधाएं और अच्छे समय को रोग देती हैं लेकिन दोस्तों आपका आने वाला समय बहत चमतकारी है बहती खुशियों से भरा है इस बात का हम आपसे वादा कर रहे हैं जी हाँ दोस्तों अगर आप इस वीडियो को पूरा देख लेंगे तो आपके जिन्दगी पूरी तरह से बदल जाएगी आपके दुनिया पूरी तरीके से खुशियों से भर जाएगी जी हाँ दोस्तों पर अब बहत करते हैं कि वा कौन सी गलती है जिसकी वज़े से इसरासी के जात्कों को लगतार मुसीवतों का सामना करना पड़ता है और संकत कटते ही नहीं है और ऐसी कौन सी आदत है गलतिया है जिनकी वज़े से बार-बार आपको घाटा मिल रहा है लाब होने की जगह धानी हो रही है धन प्राप्ती की जगह धन की हानी हो रही है धन लाब धन प्राप्ती हो नहीं नहीं पा रहा लोग हमेशा आपको धोखा दे रहे हैं बार बार आपका पैसा कहीं न कहीं अटक जाता है फस जाता है काम धन्धा भी ठीक से नहीं चल पाता है और कई बार तो ऐसा भी देखा गया है, कि लोग आपको अक्सर धोखा दे देते हैं, जी हाँ दोस्तों, हम जानते हैं, कि धोखा खाने के बाद लोगों को कैसा महसूस होता है, कैसा लगता है, उस पर भी यदि कोई अपना हितेसी जानने वाला, जिस पर कि हम बहुत जादा करते हैं वही अगर धोखा देदा तो और भी जादा बुरा लगता है मन में एक घाव सा हो जाता है कोई पराया अगर धोखा वाजी करे तो हम सहन भी कर लेते हैं कि चलो उसकी रवया उसका वहवार ही यही है लेकिन यदि कोई अपना धोखा दे दे तो फिर कैसी बात होगी वह सहन करने के योग भी नहीं होता तो दोस्तों इसके लिए अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि वह कौन सी गलती है जो आप हमेशा दोहराते रहते हैं तो सबसे पहली गलती हम आपको बताने जा रहे हैं अगर आपके पास कागज और कलम है तो आप इसे लिख ले और नह में एक नकरात्मक वातावरन बनाकर रखते हैं और हमेशा एक सकरात्मक वातावरन हमेशा नकरात्मक चीजों को आकरसित करती हैं इसलिए आप प्रेसानियों से घीरे रहते हैं यह नकरात्मक वातावरन इसलिए तयार होता है क्योंकि आपके अंदर क्रोध बहुत अधिक है जी हाँ, दोस्तों आप क्रोध बहुत अधिक करते हो आप अपने गुशे पर कापू नहीं कर पाते हो, यहां तक कि आपके अंदर एहंकार की भावना भी पाई जाती है जो आपके लिए बहुत खतरनाग है, आपके लिए एक नकरात्मक वातावरन तयार कर देती है, यह आपकी बहुत बड़ी गलती है, दोस्तों हम जानते हैं, आप लोगों के जीबर में थोड़ा सा कठिन समय अभी चल रहा है, और जो और जादा तरसमय अपने कारिश्यत्र पर ही भी थाते हैं दिन भर अपने कामों में वैस्त रहते है और अपने लिए भी समय नहीं निकाल पाते है, सुकों और खुसियों का आनंद का अनुबव ही नहीν कर पाते हैं, जिसकी बज़ा पर आपको गुस्ता आना चाहिए उन पर आपका क्रोध न निकल कर यह ऐसी जगह निकलता है जहां इसे नहीं निकलना चाहिए यानि कि आपके अपनों पर आपके घर में आपके भाई बहनों सिर्या माता पिता या फिर अपने जीवन साथी पर ही आप क्रोध करने रखते हैं और यही कारण मनता है जब आपके घर के लोग ही आपके लोग ही आपसे दूर होने लगते हैं भागने लगते हैं आपसे जूट बोलते हैं आपसे बचने की कोशिच करते हैं जिससे आपके घर में एक नकरात्मक वातावरन तयार हो जाता है और यह वातावरन ही आपको आपक सफलता प्राप्त करने से रोकता है जी हां दोस्तों तो दोस्तों हम आपको सला देंगे कि आपको अपने घर में किसी पर भी क्रोद नहीं करना है सांति फ़ुण खुस्यों भरा माहौल बना कर रखिए आप ऐसा करपाने में सक्षम रहते हैं तो यकीनन यकीन जानिए कि आपके जीवन में खुश्यों की सुरुआत हो जाएगी आपकी सोभागे की सुरुआत हो जाएगी जी हाँ हमें तो अक्सर आपको बताया है और अब भी बता रहे हैं कि आपको सुभा भगवान सुर्यदेप को अर्ध देना है और चांदी की एक अंगूठी धारन करनी है अगर संभव हो तो जिससे आपका चंदर प्रबल होगा और आपका क्रोध शान्त होगा और रात्री को सोते समय आपको क्या करना है एक सिराहने पर एक लोटा जल भर कर अवस्य रखें जिससे आपका मंगल भी शान्त होगा और आपका बौधिक संतूलन भी बना रहेगा इससे आपके घर परिवार में शुक और शान्ती का वाहौल निर्मित होगा और आपके आसपास एक सगरात्मक उर्जा का निर्मान होगा दोस्तों यकीन मानिए कि छोटी छोटी बातों से ही आपके जीवन में इतने पड़े बदलाव आएंगे किसी चमतकार से यह कम नहीं होगा आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा हम जानते हैं कि आपके जीवन में बहुत कष्ट चल रहा है आप मानसिक और सारी दोनों ही इसीतियों में बूरी तरह से फसे खड़े हैं और बहुत ही प्रिसानियों से ग्रसित हैं लोग आपको बहुत प्रिसान करते हैं लेकिन इन सब बातों के बावजूद भी आपको ही जिम्मेदारियां उठानी होंगी और अपने घर के और अपने जीवन के संपुन वातावरन को बदल कर रखना होगा अपने मा के दुखो को अपने मा के कश्टो को कि कभी किसी को बताना नहीं चाहिए इसे किसी के सामने जाहिद नहीं करने चाहिए जब ही आप अपने घर में प्रवेस करें तो मुश्कूराते हुए प्रवेश करें, घर के लोगों को अपनी और आकर्षित करें, उनसे प्रेम पुन बाते में करें, लोग आपके नजदीक आएंगे, आपको तरह तरह करने की कोसिस करेंगे, और आप जो हैं उनकी चिकनी चुपडी बातों में आ जाते हैं, फिर जी हाँ दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे, कि आप जो हैं लोगों के बातों में आ जाते हैं, और बिना सोचे समझे ही उनके कारिक करने लग जाते हैं, और ऐसी इस्टिती में आपका सोशन हो जाता है, और लोग आपका दुर्वियोग कर लेते हैं, यकीन मानिए, कि इस आपका सोशन करते हैं, आप से केवल इसलिए जुढते हैं, क्यूंकि आपकि जेब में रुपिया होता है, जब आपका रुपिया पैसा समाप तो हो जाता हैं, तो आपके अपने ही आपके दूरी बना लेते हैं, और आप देखते ही रह जाते हैं, आपको इतना बड़ा सकते और आप अंदर से तूट जाते हैं आपका दिल तूट जाता है यहां तक कि कभी कभी यह भी देखा गया है कि जब आपका बुरा समय आता है तो आप कंगाल हो जाते हैं तो आपका प्रेमी आपका हमदर्द आपका जीवन साथी भी आपका साथ छोड़ कर चला जाता है यह भी आपके लिए बहुत बुरा समय होता है लेकिन रिष्टे नातों के मामलों में आपके जीवर में उथल पुथल हमेशा मची रहती हैं आपने जो सोचा नहीं हुआ वह अनुभव आपको रिष्टों में हमेशा एहसास में मिलता रहता है और इसमें आश्चर्ज की बात आप तो यह है कि आप से आपके अपने धोखा देने के बाद भी हमेशा यही आरोप लगाते हैं कि आप रिष्टों को निभाना नहीं जानते हैं आपको गुसा बहुत आता है अप अपने क्रोध पर काबू नहीं कर पाए जिसकी वज़ा से आपके साथ कभी-कभी ऐसा हो हो जाता है कि आप अपने प्रेमी प्रेमी का जो है उनसे भी आप जपट पड़ते हैं और दोसार उपन करने लगते हैं और आपको बताना चाहेंगे कि आप जो हैं बहुत तकलीफ में हो जाते हैं और आप लोगों के जीवन की क्रोध ही ऐसा वज़ा है जिससे यह सारी प् पिरियाओं को अपना हग समझ कर करते हैं परंतु दूसरे आप पर आलोप लगा देते हैं आपसे दूरी बना लेते हैं दोस्तों हम जानते हैं आप बेहद ही नर्म दिल के इंसान हैं आप किसी को तकलीफ में देख नहीं सकते हैं जब भी आप किसी को तकलीफ में दुख मे देखते हैं तो आप तुरंत इसको मदद करने के लिए खड़े हो जाते हैं चाहे वह इंसान आपका अपना हो या फिर आपका पराया दोस्तों मैं जो बते बता रहा हूं उसे आप गौर से सुनिएगा और अपने अंदर महसूस करिएगा कि कहीं न कहीं या आपके जीवन में हो रहा है ठीक है आप दूसरों की मदद करते हैं सब की मदद करते हैं अपनी इच्छा अपनी छमता अनुसार कभी कभी तो आप अपनी छमताओं से भी जादा करते हैं यदि आपका अपना कोई आप से मदद मांगे तो आप आधी रात को भी उसकी मदद करने के लिए तया हैं रुपए पैसे मांगते हैं उधार मांगते हैं तो आपको कोई भी मदद नहीं करता है नहीं किसी प्रकार से आपकी धन संपत्ति की और से मदद की जाती है यहां तक कि ऐसा भी देखा गया है कि कई बार होता है ऐसा ठीक है ना एक कई बार होता है कि आपको अपना ही आपके साथ चलकपट करता है और आपके अपने होने का दिखावा करता है और आपके जीवन में सिर्फ और सिर्फ आपके स्वार्थे से जुड़ा होता है और आप से अपने अपने आप दूर हो जाते हैं आपको अनाब सनाब बोलते रहते आपके जीवन में आरोप परतियारोप चलता ही रहता है आप उनसे क्या मदद मांगोगे वही आपसे मदद मांगते हैं और जब नहीं मदद करने पर वही आपको आँख दिखाने लगते हैं इससे आपके रिष्टे और खराप हो जाते हैं इस बात से आप बहुत दुखी रह इधा करके आपसे दूर हो जाते हैं दोस्तों अब आपको अपने मन को थोड़ा कठोर करना होगा और इस बात का पता लगाना होगा कि कौन से ऐसे लोग हैं जो आपके अपने होने का दिखावा करते हैं जी हाँ अपने होने का दिखावा ये भी आपको देखना होगा दोस्तों यह बात तो आपको पता ही लगानी होगी क्योंकि यह कोई और आपको किसी भी कीमत पर बता नहीं सकता किसी भी हालत में पता नहीं लगा सकता यह आपकी अपनी अनुभवव पर अधारित होगा ज़िए आपका किसी वैक्ति के साथ, किसी रिष्टे में अच्छा अनुभव है, तो वह आपका अच्छा रिष्टेदार है, वह आपका अपना है, और सबसे बड़ी पहचान यही होती है, दोस्तों, कि जो हमारे बुरे समय में साथ देता है, वही हमारा अपना होता है, इस वह पराया ही अपना हुआ और वह रिष्टेदार आपका दुस्मन हुआ इस बात को जो है आपको याद रखना है और एक चीज आपको और याद रखनी है एक बार जिस इंसान ने आपको धोखा दे दिया उसे आपको हमेशा के लिए दूरी बनाया रखनी होगी जी हां मैं ज आफधान सोकर सुनिए क्योंकि एक बार जो आपको पूरे समय में धोखा दे चुका है वो दोबारा भी आपका बुरा समय आने पर फिर से वैसा ही वरताव करेगा आपको धोखा देगा तो दोबारा दुखी होने से बहतर है कि आप उस इंसान को पहचान ये और उनसे दू दोस्तों हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने सच्चे प्रेम को प्राप्त कर सकते हैं और यदि आपकी प्रेम जीवन में किसी प्रकार की समस्या चल रही है तो उसे समस्या को कैसे आप दूर कर सकते हैं यदि आपकी नौकरी अच्छी नहीं चल रही है या फिर आपकी नौ पाई भी बताएंगे तो आप वीडियो को देखिएगा अंत तक ठीक है वीडियो थोड़ी से लंबी होगी आपका समय जरूर लूँगा लेकिन आप देखिएगा ठीक है यदि आपकी नौकरी अच्छी नहीं चल रही है और या फिर नौकरी ही नहीं लग रही है मिल ही नहीं जिनका हार जाना आपको बाद में बहुत पैस्ताना पढ़ता है आपँ बहुत प्रिसान हो जाते हैं आप अपने जीवन में बहुत से ऐसे कारेिक किये होंगे जिनमें आप सब्र से काम लेते हूँ तो आज आप कहीं और ही होते जी हां दोस्तों आप विचार करके जाती है कि कुछ लोगों में इतना अधिक सवर होता है कि वह उन चीजों को भी मिस कर जाते हैं जो उन्हें प्राप्त होने वाली है यानि कहने का मतलब है कि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इतना अधिक सोच विचार करते हैं कि उनका अच्छा समय आकर भी चला जाता है कोई भ तो आपके अंदर सबर बहुत कम है या फिर आपके अंदर सबर रखकर कुछ जादा ही है दोनों ही इस्तितियां खराब है इस इस्तिति में आप जल्दबाजी में कारिक कर जाते हैं और दूसरी इस्तिति में आप सोंच विचार करते ही रह जाते हैं यानि मोके का लाब सही से उठा ही नहीं पाते हैं तो दोस्तों कमेंट गरके बताईएगा कि आप जरूर बताईगा कि आप किस तरीके के इंसान हैं कि आप जल्दबाजी में फैसले लेते हैं या फिर आप जादा ही सूच विचार करते हैं किस प्रकार के इंसान आप हैं कमेंट करके अवस्य बताईए और ऐसा देखा गया है कि 80 के जातक जब भी कोई नया काम शुरू करते हैं तुन्हें सफलता पाने में कुछ जादा ही ललक होती है और इस ललक के चलते वो जल्दी जल्दी सभी काम को निपटाना चाहते हैं फैसले लेते हैं और कारुबार में जल्दी से जल्दी उचाई उपर तक जाना चाहते हैं लेकिन दोस्तों आपको समझना होगा कि कोई भी बड़ा काम इतनी जल्दी नहीं हो सकता हर चीज को अच्छी तरीके से होने में शमय लगता है इनको भी फलदार पेड़ बनने में शमय लगता है एक छोटा सा अब फल देता है यदि छोटे छोटे पौधे को भी कितना भी आप सीज दो कितना भी पानी दे दो वह फल नहीं देगा उसमें समय लगेगा तो सबर एक सही समय पर सही मात्रा में किया गया सबर ही आपको सफलता परदान करता है जिससे हमें भी सही फैसले लेने का अवसर प्राप तो होता है और बुद्धिमानी से लिए गया फैसले धीरे धीरे हमें सफलता की सीडियों पर चढ़ाते हैं इसलिए दोस्तों आप से निवेदन करूंगा कि आप जो भी बैपार करें जो भी काम करें उसमें थोड़ा सा समय दे और सबर के साथ काम करें बताने को ब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि हम जो भी वीडियो बताओं बनाएं वह आप तक पहुंच जाए और इसी के साथ मैं आपको कुछ उपाय बता देता हूं ठीक है अब इतना ही रखता हूं मैं अगली वीडियो में आपकी और भी कई सारी बातों को बताओंगा तो नेक्स पार्ट टू को देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे इसमें मैं कुछ उपाय बता देता हूं ठीक है उपाय को आप कर लिजेगा अगर नोकरी नहीं लग रही है नोकरी मे कर्ष्ट हो रहे हैं वैसे में आपको क्या करना है वह सुनिये मित्रों हमारे रोजगार धन संपत्ती से जुड़ागर सुक्र है और यदि हमारे जीवन में सुक्र नीज का रहेगा या फिर सक्तिहीन रहेगा तो ये हमें उतनी धन संपत्ती या उतना धन नहीं दे सकता है यह हमें हमेशा धन, संपत्ती और रोजगार से सम्मंदित प्रिसानियां पेडित करती रहेंगी। तो आपको करना क्या है कि आपको सुक्र से सम्मंदित उपाय करने होंगे। इसके लिए आपको सुकुरुवार को वृत रखना प्रारंभ करना होगा। शुकुरवार के दिन सफेद चीजों का दान करना होगा, छोटी कन्याओं को जिनकी उम्र 9 साल से कम हो, ऐसी 5 कन्याओं या 11 कन्याओं को मिठी खीर खिलानी होगी, और उन्हें कुछ सफेद चीजें, सफेद वस्तुमें दान करनी होगे, जैसे कोई सफेद रुमाल, सफेद यह सब दान करने होगे, बस इतना करने मातर से आपका सुक्र मजबूत हो जाएगा, और यदि आप उनको समय मिले, तो साम के समय मसलियों को भी दाना चुना दे, मतलब आप दाना जो है, वो डाल दे मसलियों को ऐसा करने से, आपका सुक्र मजबूत हो जाएगा, और आपक आपको प्रिषाद के जीवन की सभी फ्रकार के प्रिसानिओं से छुटकार भी आपको मिलने लगेगा, और यह बहुत ही शक्ति साली उपाय है, सरल है लेकिन बहुत सक्ति साली है, इन उपायों के जरिए आपके जीवन की सभी समझयाओं को आप दूर कर सकते हैं तो हमने आपको वीडियो में सब कुछ विस्तार से समझाया है यदि आपने वीडियो को पूरा देखा है तो आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा कि आपके जीवन में क्या चल रहा है आपको प्रिसानी क्यों आ रही है और यदि आपको जानकारी पसंद आई और next part को देखना चाहते हैं तो comment कर दिजिएगा जिसमें कि मैं आपके जीवन के और गहरी सोध करूँगा और अलग-अलग विसियों पर आपको बताऊँगा तो next part के लिए comment किजिएगा और यह video कैसी लगी comment में जरूर बताईएगा कौन सी आपकी आदत अच्छी है कौन सी बुरी यह भी आप जरूर बताईएगा और विडियो को अभी तक लाइक नहीं किये हैं तो कर दिजिएगा चैनल को भी subscribe कर लिजिएगा और comment box में सच्ची के साथ जय मादुरुगा पूरे भक्ति भाव के साथ लिखिएगा इसी के साथ मादुरुगा आपकी रक्षा करें मां आपके सभी कश्ट को दूर करें और आपके जीवन में सुख संब्रदी सुख सांती सुख एस्वर्य और संफलता के नए उचाई के चरम को हांसिल करने में मां आपकी सहायता करे आपका दिन सुभ हो मंगल कारी हो